हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel Arup Kumar Giri. तो देखिए दोस्तों, जितने भी यहाँ पर SSC MTS and Havaldar examination 2022 के कैंडिडेट्स हैं, आप सभी के लिए आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसलिए वीडियो को प्लीज़ कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहाँ पर शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जितने भी यहाँ पर SSC MTS and Havaldar examination 2022 के कैंडिडेट्स हैं, जो लोग काफ़ी दिनों से अपने ऑफिशियल एमटीएस के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, बट अनफॉर्चुनेटली दोस्तों यहाँ पर एसएससी की तरफ से सिर्फ और सिर्फ डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रही है, यानी कि एसएससी की तरफ से कोई भी रिजल्ट यहाँ पर नहीं रिलीज किया जा रहा है। अप्रोक्सीमेटली यहाँ पर 70 डेज गुजर चुके हैं आफ्टर एग्जामिनेशन, जो कि बहुत ही बड़ा एक ड्यूरेशन होता है किसी भी प्री एग्जामिनेशन से लेकर उसके रिजल्ट के बीच का। इतने दिन में कोई भी रिजल्ट आ जाता है, अगर एसएससी मिशन मोड में भी नहीं होता तो भी जो है दोस्तों आप लोग का रिजल्ट यहाँ पर रिलीज कर दिया जाता। बट अभी तक जो है एसएससी की तरफ से कोई भी रिजल्ट नहीं रिलीज किया गया है, जो बहुत ही बड़ा डिसअपॉइंटमेंट है। काफी कैंडिडेट्स जो काफी ज्यादा निराश हो चुके हैं, बहुत दिनों से इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है दोस्तों अभी इसके बाद और भी बहुत सारे प्रोसेस बाकी है, सच एज आपका पीईटी एंड पीएसटी भी कंडक्ट करवाया जाएगा, साथ ही साथ आपका उसके बाद जो है फाइनल रिजल्ट आएगा दोस्तों, उसके बाद आपका फिर डिपार्टमेंट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है, उसके बाद फिर ज्वाइनिंग होगा। तो बहुत एक लंबा प्रोसेस है दोस्तों। तो इन सभी चीजों को कंडक्ट करवाने में करीबन दो से तीन महीने और अधिक लग जाएंगे। तो अगर अभी रिजल्ट नहीं आता है दोस्तों तो फिर ज्वाइनिंग कराते कराते आप लोग समझ लो दिसंबर एंड हो सकता है, या फिर कहीं कहीं ना कहीं जनवरी भी आ सकती है। तो इस प्रोसेस को मिशन मोड में करने के लिए एसएससी को सोचना चाहिए कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके आपका ssc mts हवलदार का जो पेंडिंग रिजल्ट है उसको यहाँ पर रिलीज किया जाए। और इसके साथ साथ जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों वो है ssc mts 2023 के कैंडिडेट्स के लिए। क्यों? क्योंकि उनके साथ भी यहाँ पर नाइंसाफी होने वाला है, क्योंकि जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पर ssc mts हवलदार एग्जामिनेशन 2022 के कैंडिडेट्स है, साथ ही साथ एसएससी सीजीएल 2023 के कैंडिडेट्स है, साथ ही साथ एसएससी फेज 11 का जो एग्जाम हुआ था, इसके बाद आपका एसएससी सीएचएसएल 2023 का एग्जाम हुआ था, तो ये जो सारे कैंडिडेट्स है ये सभी जाएंगे ssc mts का एग्जाम देने के लिए इस बार जो अभी एक सितंबर से स्टार्ट होने वाला है। तो आप सोच लो जब ये जाएंगे तो ये लोग जाहिर सी बात है एक अच्छा स्कोर वहां पे क्रिएट करेंगे, उम्मीद है जैसा होता है वैसा ही होगा। और इसके साथ क्या होगा, जब फाइनल रिजल्ट आएगा दोस्तों तो ये लोग तो जॉब ज्वाइन नहीं करेंगे, जिससे क्या होगा जो ssc mts के डिजर्वेबल कैंडिडेट्स है उनका सीट्स यहाँ पे मार खा जाएगा। तो मतलब आप समझ रहे हो कि कितना बड़ा नाइंसाफी हो रहा है जो ssc mts 2022 के कैंडिडेट्स के साथ हुआ, यानी कि जो सीजीएल 2022 के कैंडिडेट्स है, सीएचएसएल के जो कैंडिडेट्स है जिन्होंने यहाँ पर एग्जाम दिया था, तो वो लोग तो एमटीएस का एग्जाम नहीं, मतलब एमटीएस का जो ज्वाइनिंग है वो नहीं लेने वाला है, जिससे क्या है ssc mts 2022 में भी लगभग 3000 से अधिक सीट यहाँ पर वेस्ट हो गई। साथ ही साथ 1000 आप अप्रोक्सीमेटली मानकर चलो पंद्रह सौ अंठावन में से कि 2023 वाला जो ssc mts हवलदार एग्जामिनेशन है उसमें बर्बाद होने वाला है। तो 4000 से अधिक सीट जो है यहाँ पर बिना किसी वजह से बेवजह यहाँ पर जो कि एक डिजर्वेबल कैंडिडेट्स को मिल सकता था दोस्तों, वो यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो आप समझ रहे हो ना मतलब कितना बड़ा ये मतलब एक खेल हो चुका है सभी कैंडिडेट्स के साथ। तो एसएससी को ये कोशिश करना चाहिए कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके रिजल्ट दे दे, ताकि जिससे क्या होगा ना कि जो कैंडिडेट्स है वो ssc mts 2023 का एग्जाम यहाँ पर नहीं देने जाएंगे, क्योंकि वो लोग पहले अश्योर्ड हो जाएंगे उनका रिजल्ट होगा या नहीं होगा। तो जब अश्योरिटी उनको मिल जाएगी तो वो लोग एग्जाम नहीं देंगे और इससे क्या सीट भी वेस्ट नहीं होगा।
तो अब रहा सवाल जो SSC mts 2022 का रिजल्ट कब तक आ सकता है, तो मैं तो यही रिक्वेस्ट करूंगा और मुझे भी यही उम्मीद लग रहा है कि एसएससी भी इन चीज़ों को ध्यान में जरूर रखी होगी और 31 तारीख से पहले जो है आपका ऑफिशियल रिजल्ट यहाँ पर जारी कर देगी। अब यही देखना होगा कि कब जो है रिजल्ट जारी करती है। अब आज तो संडे है तो उम्मीद आप आज नहीं कर सकते कि आज आपका रिजल्ट आ सकता है, बट ऐसे देखिए जीडी का रिजल्ट भी संडे के दिन ही आया था तो आपका रिजल्ट आ सकता है आज, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और रहा सवाल आपका अगर आज नहीं आता है तो मोस्ट प्रोबेबली मुझे उम्मीद है कि कल मंडे है और कल फ्रेश रिजल्ट आपका ऑफिशियल वेबसाइट में यहाँ पर एसएससी पब्लिश कर ही देगी और करना भी चाहिए दोस्तों, जिससे क्या है ssc mts 2023 के कैंडिडेट्स को जितना कम से कम हो सके नुकसान पहुंचे। उम्मीद है दोस्तों ये चीज़ क्लियर हो गया हो, क्योंकि एसएससी अब बहुत ही ज़्यादा हद पार कर चुकी है दोस्तों। इतने दिनों से इंतजार करना, 70 दिन गुजर चुके हैं बट अभी तक no result, that is totally disappointment, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट रहेगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहां से Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। लेकिन वीडियो को कंप्लीट करने से पहले यहाँ पर
आज हम लोग बात करने वाले हैं SSC STENOGRAPHER 2023 के लिए चक्षु पब्लिकेशन के तरफ से प्रकाशित सबसे बेस्ट टेस्ट पेपर्स जो बिल्कुल आपके एग्जाम के लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित रहने वाली है। इस बुक को प्रैक्टिस करने के बाद दोस्तों बिल्कुल आपको एग्जाम लेवल वाली फीलिंग आने वाली है। और सबसे अच्छी बात इस बुक की क्या है कि इसको प्रैक्टिस करके जब आप लोग एग्जाम देने के लिए जाओगे तो आप लोग को बिल्कुल कहीं भी कोई बाहर की क्वेश्चन वाली फील नहीं आएगी। आप लोग को ऐसा लगेगा कि जितने भी क्वेश्चन आप लोग फेस कर रहे हो सभी इस बुक के थ्रू आप लोगों ने पहले से ही प्रैक्टिस कर लिए हैं। इसमें आपके जीके, रीजनिंग और English जो कि आपके एग्जाम के लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित सब्जेक्ट्स है उस पर बेस्ट सारे क्वेश्चंस आपके इंक्लूडेड किए गए हैं। और सबसे अच्छी बात इस बुक की क्या है दोस्तों कि इसमें आपके प्रीवियस पेपर्स भी इंक्लूड किए गए हैं जो कि आपके 2015 से लेकर 2020 तक के सभी जो एग्जाम्स में आए हुए प्रीवियस पेपर्स हैं उनको इंक्लूड किया गया है, उसको भी आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो। और साथ ही साथ 10 बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट पेपर्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, उसको भी आप लोग प्रैक्टिस कर लेना। अब इसके बारे में बात कर लें कि इसको परचेस कैसे करना है, तो आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां पर लिंक पे क्लिक करने के बाद आप लोग इसको जो है ऑनलाइन परचेस करते हो कर सकते हो। और साथ ही साथ जो है आप लोग ऑफलाइन किसी भी स्टोर से इस बुक को परचेस कर पाओगे, ठीक है। तो जल्दी से जाइए और इस बुक को बिना देरी किए यहां पर समय गवाए इस बुक को परचेस कर लीजिए, ठीक है। All the best.